Hello friends, welcome to online Adda for study, one step ahead for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज आप लोगों को पता ही है, आप लोगों के लिए मैं स्पेशल जो लेकर के आया हूँ आज की क्लास वही इंग्लिश की है। इससे पहले हमने काफ़ी क्लासेज इंग्लिश की कवर की हैं। कल की क्लास में दोस्तों मैंने आप लोगों के फिफ्टी के आसपास जो है मैंने सिनोनिम्स को डिस्कस किया था, जिसमें कि आप लोगों को काफ़ी काफ़ी लोगों का दोस्तों कमेंट आ रहा था कि सर इस वीडियो को कंटिन्यू करें, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हमें और प्रोवाइड कराएँ। तो उसी को दोस्तों पूरा करते हुए मैं आप लोगों के लिए वीडियोस वीडियो लेकर के आया हूँ। तो ये वीडियो दो, दोस्तों टोटली आप लोगों की डिमांड के ऊपर है। तो जैसे कि दोस्तों हमने कल कल जिस सिनोनियम्स को पढ़ा था उसी लेवल की आज अच्छे अच्छे सिनोनियम्स जो मैं आप लोगों के लेकर के आया हूँ, मतलब काफ़ी इम्प्रूव किए हुए सिनोनियम्स है। ये नहीं है कि कोई भी कहीं से भी रेंडमली चूज़ किए हों, काफ़ी मतलब कि जो आपके पेपर में आने वाले लेवल के सिनोनियम होने चाहिए वही मैंने लिए हैं। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करें तो सीधा दोस्तों हम उन्हीं उनकी तरफ चलते हैं। अगर दोस्तों आवाज़ वगैरह सब कुछ क्लियर आया तो वीडियो को लाइक करें और साथ में दोस्तों शेयर का बटन दबा दें, जिससे कि वीडियो सब उन सब तक पहुंच जाए जिन लोगों को इस वीडियो की सच में ज़रूरत है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ में। तो स्लाइड दोस्तों आप लोगों के सामने आ चुकी होगी। स्लाइड दोस्तों आप लोगों के सामने फर्स्ट में आप लोगों के सामने लिखा हुआ है सिनोनियम और फिर उस, उसके बाद दोस्तों आप लोगों के सामने क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों डायलेट, डायलेट आप लोगों के सामने लिखा हुआ है। आपको दोस्तों डायलेट का सिनोनियम बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, राइट आंसर आपको चूज करना है। जैसे कि दोस्तों मैंने कल आपको पढ़ाया था, पहले मैंने आपको उनको वर्ड बताना है, वर्ड के बारे में मैंने डिस्कस करना है, फिर उसके बाद जो है दोस्तों मैं उसको आपको राइट आंसर बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो डायलेट का दोस्तों आपको सिनोनिम बताना है। मैं आपको डायलेट के बारे में बता देता हूँ। डायलेट का मतलब होता है दोस्तों फैलाना या फिर किसी चीज़ को बढ़ाना। लाइक अगर जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा, आप लोग कहते होंगे अफवाहें फैला फैला रहे हैं, कुछ लोग अफवाह फैला रहे हैं या फिर उस चीज़ को बढ़ा रहे हैं। तो दोस्तों जो डायलेट होता है उसका मतलब यही होता है। तो अब आपको दोस्तों इसका राइट आंसर आपको चूज़ करना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा option number third widen. Widen का मतलब ही दोस्तों दूर दूर तक फैलाना ही होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल, सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखते हैं दोस्तों डुप्लीकेशन। डुप्लीकेशन का दोस्तों आपको सिनोनिम बताना है। तो डुप्लीकेशन का दोस्तों हिंदी में अगर मैं आपको बताऊं तो वो होता है आवृत्ति। आवृत्ति जैसे कि फ्रीक्वेंसी आपने सुना होगा या फिर अनुलिपिकरण जिसको हम कहते हैं। तो डुप्लीकेशन का मतलब यही होता है। तो आपको दोस्तों आपको इसका सिनोनिम बताना है, चार ऑप्शनों में से राइट आपको चूज़ करना है। तो I hope कि डुप्लीकेशन से आप समझ ही गए होंगे। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा कॉपिंग। ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं प्रायोरिटी। प्रायोरिटी का दोस्तों आपको सिनोनिम बताना है। प्रायोरिटी को आपको पता ही है, उसको हम हिंदी में कहते हैं प्राथमिकता। तो चार ऑप्शनों में राइट आंसर आपको चूज़ करना है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर और लाइक करेंगे तो मैं आप लोगों की और ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो आपके पेपर से पहले आप लोगों को डेली प्रोवाइड करता रहूँगा। तो प्रायोरिटी का दोस्तों आपको सिनोनिम बताना है, हिंदी में इसको हम प्राथमिकता कहते हैं। तो प्रायोरिटी का जो दोस्तों राइट आंसर होगा वो होगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर थर्ड, Precedence. Option number C इसका बिल्कुल थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला आप लोगों के सामने फ्लटर। फ्लटर का दोस्तों आपको सिनोनिम बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, राइट आंसर आपको चूज करना है। फ्लटर का मतलब होता है दोस्तों मडराना या फिर जैसे कि कहते हैं ना मरने से पहले फड़फड़ाना, तो फड़फड़ाना या फिर घबरा जाना, मतलब बिल्कुल हेजिटेट हो जाना, लाइक that. तो फ्लटर का मतलब होता है मडराना या फिर फड़फड़ाना या घबरा जाना, तो आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसका आपको दोस्तों राइट आंसर बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, तो राइट आंसर दोस्तों आपको चूज़ करना है। और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा option number two, option number four float. Float इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। नोट यहाँ पे हेजिटेट लग रहा था लेकिन ये हेजिटेट नहीं है, एजिटेट है, तो एजिटेट ये नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कमांड। कमांड का दोस्तों आपको सिनोनिम बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज करना है। दोस्तों कमांड का मतलब होता है आदेश देना, या फिर आपको पता ही है कमांड को जो नॉर्मल मतलब आदेश देना ही होता है। तो आपको चार ऑप्शनों में से इसका राइट आंसर बताना है। तो सिनोनिम जो होगा दोस्तों क्या होगा आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number two instruct. Instruct का मतलब भी दोस्तों होता है निर्देश देना, तो ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला देखते हैं जिनोम। जिनोम का दोस्तों आपको सिनोनिम पूछा गया है। जिनोम का मतलब होता है दोस्तों बोना, या फिर जैसे कि छोटे होते हैं ना, छोटा इसको हम कहते हैं गिट्ठा, लाइक गिट्ठा बोना, या फिर आप कह सकते हो कि जो जिसका कद छोटा हो उसको हम ऐसा बोलते हैं। तो चार चार ऑप्शनों में से दोस्तों आपको राइट आंसर चूज़ करना है। तो डॉफ का मतलब भी दोस्तों बोना ही होता है, तो ऑप्शन नंबर टू भी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला देखते हैं दोस्तों अब्यूल्यूशन। अब्यूल्यूशन का दोस्तों आपको सिनोनिम बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर दोस्तों आपको टिक करना है। तो अगर अब्यूल्यूशन के बारे में आपको बताऊं तो वो होता है दोस्तों प्रक्षालय या फिर स्नान गृह। यहाँ पे हम दोस्तों या फिर ये कहीं पे आपने देखा होगा, आप लोग अगर स्टेशन पे गए हैं तो वहाँ पे लिखा होता है अब्यूल्यूशन या फिर स्नान गृह, जहाँ पे शौचालय इसको कहते हैं। तो कपड़े धोने के लिए या फिर नहाने के लिए जो यूज़ की जाती है उस जगह को दोस्तों अब्यूल्यूशन कहते हैं। तो इसका दोस्तों आपको राइट आंसर चूज़ करना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने राइट आंसर दोस्तों इसको इसका आपको बताना। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा वॉशिंग, ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखते हैं दोस्तों सरमाउंट। सरमाउंट का दोस्तों आपको सिनोनिम बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। तो सरमाउंट के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो दोस्तों, दोस्तों वो होता है विजय पाना, किसी चीज़ के ऊपर जीत जाना या फिर किसी चीज किसी कोई अचीवमेंट पा लेना, या फिर जैसे कि कई बार होता है हम दो दो गुटों में लड़ाई चल रही है उसके ऊपर से हमने विजय पा ली है, तो उसी को हम कहते हैं दोस्तों सरमाउंट। तो सरमाउंट का दोस्तों आपको सिनोनिम बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है और राइट आंसर आपको देखना है। तो राइट आंसर दोस्तों होगा वो होगा ओवरकम। ओवरकम का ही मतलब होता है किसी के ऊपर आके जीत जाना, किसी से आगे निकल जाना। अगला देखते हैं दोस्तों टॉर्पिड। टॉर्पिड का दोस्तों आपको सिनोनिम पूछा गया है। टॉर्पिड का हिंदी मतलब होता है दोस्तों जैसे कि जड़ भाव, जैसे निष्क्रिय या फिर मतलब कि कोई आप लोगों को जैसे कहीं देखा होगा आपने कि कहीं पे बम रखा हुआ है, बम को दोस्तों जब जो सक्रिय बम होता है उसको निष्क्रिय किया जाता है, तो निष्क्रिय जिसको करते हैं या फिर डीएक्टिवेट करते हैं उसको हम कहते हैं टॉर्पिड। बट डीएक्टिवेट शब्द दूसरा हो जाता है और निष्क्रिय होता है दोस्तों टॉर्पिड के लिए। तो जो बम को दोस्तों निष्क्रिय किया जाता है वो टॉर्पिड होते, उसकी जगह हम निष्क्रिय को बोलते हैं टॉर्पिड। तो दोस्तों अब आपको चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको बताना है। राइट आंसर दोस्तों आपको चूज़ करना है। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा option number four, inactive. Inactive मतलब एक्टिव का मतलब दोस्तों होता है चुस्त फुर्तीला और इनएक्टिव मतलब कि निष्क्रिय करना। अगला देखते हैं सिलेक्शन। सिलेक्शन का दोस्तों आपको सिनोनिम बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने और राइट आंसर दोस्तों आप लोगों को इसका चूज़ करना है। और सिलेक्शन के बारे में अगर मैं आपको हिंदी में बताऊं तो सिलेक्शन का जो मतलब होगा दोस्तों वो होगा किसी चीज़ का चयन करना या फिर किसी चीज़ को चुनना। तो सिलेक्शन का दोस्तों मतलब चयन होना है। तो इसका दोस्तों आपको राइट आंसर चूज़ करना है। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन नंबर दो, प्रेफरेंस देना। जब आपने दोस्तों अपना एग्जाम सेंटर भरा होगा तो उसमें आपने प्रेफरेंस दी होगी, वही यहाँ पे आपको चूज़ किया होगा तो वही यहाँ चूज़ करना है। अगला देखते हैं दोस्तों ऑस्टेनेशन। ऑस्टेटेशन आपको बताना है। ऑस्टेटेशन का दोस्तों आपको सिनोनिम बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, राइट आंसर आपको चूज़ करना है। काफ़ी मतलब कि बड़ा शब्द है और काफ़ी इंपॉर्टेंट शब्द है। अगर मैं इसकी हिंदी अगर आपको बताने की कोशिश करूँ तो आप लोग समझ सकते हैं, जैसे कि दिखावा करते हैं ना, कुछ लोगों की आदत होती है दिखावा करने की, हम लोग बोलते हैं। तो ऑस्टेटेशन का मतलब भी दोस्तों वही होता है, दिखावा करना। तो दोस्तों चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है, राइट आंसर आपको बताना है। तो जो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा पॉम्प। पॉम्प का मतलब भी दिखावा करना होता है, तो ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कॉन्विक्ट। कॉन्विक्ट का दोस्तों आपको सिनोनिम पूछा गया है, तो कॉन्विक्ट का दोस्तों आपको सिनोनिम बताना है। कॉन्विक्ट का मतलब होता है दोस्तों जैसे कैदी होते हैं, कै, कैदी या फिर जिन जिनके ऊपर दोस्तों अभी अभी जो जैसे कि दोष जो है सिद्ध हो चुका हो या फिर उनको कैदी बना दिया गया या फिर अभी शस्त्र जिसको हम कहते हैं, तो जिसको हम दोषी कह दो, दोषी भी कह सकते हैं। तो कॉन्विक्ट का मतलब होता है दोस्तों दोषी। तो अब आपको यहाँ पे बताना है उसके रिलेट कौन सा कर रहा है हिंदी में। तो आप यहाँ पे ही आप आराम से आप दोस्तों टिक कर सकते हैं। रिलेट करने वाला एक ही ऑप्शन आप लोगों के सामने है और वो है क्रिमिनल। ऑप्शन नंबर थर्ड जो है इसका इसका बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड। बढ़ते हैं दोस्तों अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला आप लोगों के सामने दोस्तों, तो आपको अगला आपको बताना है इटिनरेंट। इटिनरेंट का दोस्तों आपको सिनोनिम बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। तो दोस्तों यहाँ पे एक कहने का मतलब है आपको मतलब मीनिंग के तरफ से यहाँ पूछा गया है। तो इंटीनरेंट का दोस्तों आपको बताना है चार ऑप्शनों में से क्या होगा। अगर मैं आपको दोस्तों इसके बारे में बताऊं तो वो दोस्तों होगा इंटीनरेंट का मतलब होता है सैलानी या फिर भ्रमणशील। कुछ लोग होते हैं दोस्तों जिनको घूमने फिरने का बहुत ज़्यादा शौक होता है, वो हर वक्त मतलब कि घूमना फिरना ही चाहते हैं। जैसे कि कुछ लोगों का एम होता है कि मुझे वर्ल्ड टूर करना है, मुझे इंडिया का टोटल टूर करना है, मुझे पूरा इंडिया घूमना है। तो कुछ ऐसे लोग दोस्तों जो होते हैं जिनका घूमने घूमने फिरने का हर वक्त मन लगा रहता है, तो उसको बताना है दोस्तों हर जगह जगह जो घूमने फिरने जाते रहते हैं उसको कहते हैं दोस्तों इंटीनरेंट। तो इंटीनरेंट का दोस्तों आपको सिनोनिम बताना है। अब आप समझ ही गए होंगे। तो ऑप्शन नंबर फोर में लिखा हुआ travelling from place to place, एक जगह से दूसरी जगह घूमना फिरना, उसको कहते हैं इंटीनरेंट। अगला देखते हैं दोस्तों ट्रांसपेरेंट। ट्रांसपेरेंट का दोस्तों आपको मतलब बताना, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर दोस्तों आपको चूज़ करना है। और ट्रांसपेरेंट का मतलब आपको पता ही होगा दोस्तों, पारदर्शक जिसको कहते हैं। तो ट्रांसपेरेंट का दोस्तों सिनोनिम आपको चूज़ करना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको बताना है। और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा option number four lucid. Lucid इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला दोस्तों आप लोगों के सामने है, आप लोगों के सामने अगला क्वेश्चन आ चुका होगा। तो दोस्तों अगला है इन इनरिलीवेंट। इनरिलीवेंट का दोस्तों आपको सिनोनिम बताना है। इनरिलीवेंट को अगर हिंदी में आपको बताऊं तो दोस्तों अनुप्रमाणित करना होता है। जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं कि माहौल को खुशनुमा बना देने वाला या फिर खुशी वाला माहौल बना देने वाले कुछ लोग होते हैं ना दोस्तों, उसको हम कहते हैं इनरिलीवेंट। इनरिलीवेंट का मतलब खुशनुमा बना देना। तो अब आपको राइट आंसर यहाँ पर बताना है। तो जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा चीयर, ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखते हैं हॉटी। हॉटी का सिनोनिम आपको बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। हॉटी दोस्तों सुनने में तो थोड़ा सा ऐसा लगता है जैसे कि हम लोग बोलते हैं हॉट हॉट, बट ये हॉट वो नहीं है। हॉटी का मतलब होता है दोस्तों अहंकार या फिर घमंडी या अभिमानी जिसको कहते हैं। तो हॉटी का मतलब दोस्तों यही होता है। अब आपको दोस्तों चार ऑप्शन में से राइट आंसर बस आपको चूज़ करना है। और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा conceited, conceited. Option number D four इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगर दोस्तों आप लोग को लग रहा होगा कि मैं आप लोगों को टाइम कम दे पा रहा हूँ, बिकॉज आपको बताया मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस कराने की कोशिश है। अगर आपको ज़्यादा टाइम चाहिए तो आप वीडियो को पॉज करके आराम से वन बाई वन वीडियोज़ को देख सकते हैं, जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगला देखते हैं दोस्तों डीमेनेंट। डीमेनेंट का दोस्तों आपको सिनोनिम पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको बताना है। तो डीमेनेंट का मतलब होता है दोस्तों पागल या फिर मूडी टाइप का जो होते, होते हैं ना, कुछ लोग कहते हैं पागलों वाली हरकत करने वाला या फिर मूडी जिसको कहते हैं, तो दोस्तों उसको कहते हैं डीमेटेंट। तो चार ऑप्शनों में से राइट आंसर आपको चूज़ करना है। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा option number third idiotic. Idiotic इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखते हैं दोस्तों इल ब्रेड। इल ब्रेड का आपको सिनोनिम पूछा गया है। इल ब्रेड का मतलब होता है दोस्तों उद्दंड, मतलब कि आप लोग अभी अपने अपने टाइम में दोस्तों उद्दंड टाइप के रहे होंगे, तो उद्दंड। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा अनकाउट। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं नेक। नेक का दोस्तों इसमें के दोस्तों साइलेंट है, याद रखिएगा। तो नेक का मतलब होता है दोस्तों कौशल, कौशल की मतलब कि जो आपके अंदर जो टैलेंट होता है, दक्षता या फिर होती है जैसे कि, तो नेक का मतलब होता है कौशल। अब आपको दोस्तों राइट आंसर आपको चूज़ करना है, तो राइट आंसर आपको बताना है चारों में से कौन सा राइट होगा। तो ऑप्शन नंबर वन जो होगा इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा डेक्सटेरिटी। ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। Here it is.
अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला आप लोगों के सामने लेकोनिक। लेकोनिक का आपको लेकोनिक का दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछा गया है। लेकोनिक का मतलब होता है दोस्तों सांगर्मित, मतलब कि जैसे कि आपको अगर मैं समझाऊं तो जैसे संक्षिप्त रूप में, जैसे कि अल्पक्षारिक या संक्षिप्त दोस्तों होता है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा दोस्तों आप लोगों का option number two concise. Option number two इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला आप लोगों के सामने कैनविश। नविश का दोस्तों आपको सिनोनिम पूछा गया, चार ऑप्शन में से आपको राइट आंसर चूज करना है। इसका अगर मैं आपको हिंदी मतलब बताऊं तो दोस्तों वो होगा बेईमान या फिर अनैतिक। कुछ लोग होते हैं दोस्तों बेईमान टाइप के होते हैं, तो आपको इसका सिनोनिम बताना है। चार ऑप्शन में से आपको राइट आंसर बताना है। राइट आंसर जो होगा दोस्तों इसका वो होगा option number four. Option number four दोस्तों होगा, ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला देखते हैं दोस्तों अजरेटिव। अजरेटिव का दोस्तों आपको सिनोनिम पूछा गया है, तो आपको बताना है, चार ऑप्शन में से राइट आंसर बताना है कि कौन सा होगा। तो अगर मैं आपको हिंदी मतलब इसका बताऊं दोस्तों वो होगा सर्वग्राही या फिर आग्रही, जिसको कहते हैं निश्चयात्मक। तो अब आपको तो दोस्तों इसका सिनोनिम बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है और राइट आंसर दोस्तों आपको चूज़ करना है। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा डोमिनियरिंग। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कैप्रीशियस। कैप्रीशियस का दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछा गया है, तो कैप्रीशियस का आपको सिनोनिम बताना है। कैप्रीशियस का मतलब होता है दोस्तों मनमौजी या फिर जो अपनी इच्छा के इच्छा के अनुसार काम करने वाला होता है, कि जो ज़्यादातर बोलते हैं मेरी मर्जी मेरी मर्जी लाइक दिस, तो मनमौजी टाइप के जो बंदे होते हैं उसको कहते हैं कैप्रीशियस। कैप्रीशियस का दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछा गया, आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा विम विमिस्कल। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर है, विमिस्कल। अगला क्वेश्चन देखते हैं डेक्सटेरिटी। डेक्सटेरिटी का दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछा गया। डेक्सटेरिटी का दोस्तों हिंदी मतलब अगर मैं आपको मैंने थोड़ी देर पहले बताया था तो वो जो जब हमने नेक के बारे में पढ़ा था, दक्षता कौशलता, तो वही सेम इसका यहाँ पे होता है, निपुणता या फिर दक्षता कौशल, कौशल जो होता है, तो डेक्सटेरिटी का ही सेम मतलब वही होता है। तो अब इसका दोस्तों आपको सिनोनिम यहाँ पूछा गया है, तो आपके सामने चार ऑप्शन है, तो चार ऑप्शनों में से आपको राइट आंसर चूज करना है। और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा अड्रोइटनेस। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला आप लोगों के सामने ऑब्स्टिनेट। ऑब्स्टिनेट का दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछा गया है, तो ऑब्स्टिनेट के बारे में अगर बात करें तो दोस्तों वो होगा हटी या फिर दुरागई। जैसे कि कुछ लोग होते हैं पागल टाइप की हरकतें कर, करते हैं, जैसे कि मतलब जो कहते हैं ना मेरी बात बात पे हट जाती है, जो हटी टाइप के जो बंदे होते हैं तो उसको कहते हैं ऑब्स्टिनेट। ऑब्स्टिनेट का दोस्तों आपसे सिनोनिम बताना है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर वन स्टबर्न।
स्टबर्न इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं अलर्ट। अलर्ट का मतलब आपको पता ही दोस्तों, जैसे कि अलार्म होता है या फिर आपको अलर्ट किया जाता है कहीं पे आपको बाढ़ आने वाली या फिर कहीं खतरा होने वाला है, तो उसके रिगार्डिंग दोस्तों अलर्ट का जो मतलब होता है वो आप लोगों को अलर्ट करना होता है या फिर सतर्क या चौकस करना है, इसको हम हिंदी में बोलेंगे। तो अब आपको दोस्तों इसका सिनोनियम बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है। और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा वॉचफुल। ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखते हैं दोस्तों असेडे। असेडे का दोस्तों आपको सिनोनियम बताना है, चार ऑप्शनों में से राइट आंसर आपको चूज़ करना है। असेडे का दोस्तों हिंदी मतलब होता है स्वीकार करना या किसी चीज़ को सहमत होना, किसी चीज़ के साथ में दोस्तों आप अग्री करना, उसको कहते हैं असेडे। असेडे का दोस्तों हिंदी मतलब ये है। और आपको दोस्तों सिनोनियम बताना है, चार ऑप्शनों में से राइट आंसर चूज़ करना है। और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा option number A consent. Option number A इसका बिल्कुल राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अब अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने सुपरनेचुएटेड के बारे में आपसे पूछा गया दोस्तों। सुपरनेचुएटेड का आपको सिनोनिम बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज करना है। तो सुपर सुपरनेचुएटेड का मतलब होता है दोस्तों सेवानिवृत्त। सेवानिवृत्त मतलब कि वो पहले से उसको लाइक एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस बंदे के बारे में आपने सुना होगा जो, जो काम करके छोड़ चुका है। कई बार आपने देखा होगा सेवानिवृत्त का मतलब, मैं अगर आपको समझाने की कोशिश करूं, जैसे कि कोई गवर्नमेंट जॉब है जिसने काफ़ी देर से जो जॉब की और जॉब करने के बाद दोस्तों वो रिटायर्ड हो गया, और जो अपनी जॉब से रिटायर्ड होने के बाद जिस बंदे को हम कहते हैं जो रिटायर्ड होता है उसको हम कहते हैं सुपरनेचुएटेड। सुपरनेचुएटेड उस बंदे को कहा जाता है जो अपनी जॉब से रिटायरमेंट ले लेता है, संन्यासी को नहीं कहते हैं, याद रखिएगा, कई बार हम मिस्टेक कर देते हैं। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो होगा दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा रिटायर्ड। बढ़ते हैं दोस्तों अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला आप लोगों के सामने आ चुका है दोस्तों ऑडेसिटी। ऑडेसिटी का दोस्तों आपको सिनोनिम बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर दोस्तों आपको चूज करना है। तो ऑडेसिटी का मतलब होता है दोस्तों साहसिकता, मतलब कि सह सकने की दोस्तों जो पावर होती है उसको हम किसी किसी चीज़ को हम सहन करने की जो हमारे अंदर जो पावर होती है उसको हम कहते हैं ऑडेसिटी। ऑडेसिटी का दोस्तों आपको सिनोनिम पूछा गया है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर जो होगा दोस्तों वो होगा बोल्ड बोल्डनेस। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखते हैं दोस्तों डेक्रेपिट्यूड। डेक्रेपिट्यूड का दोस्तों आपको सिनोनिम बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज करना है। और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा जर्जर या फिर जीर्ण। इसका जो हिंदी मतलब अगर मैं आपको बताऊं, जर्जर मतलब कि जर्जर के जो खंडर टाइप का होता है दोस्तों उसको हम कहते हैं। तो इसका जो दोस्तों सिनोनिम होगा वो होगा आपका option number four feebleness. Option number four इसका बिल्कुल राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला दोस्तों आप लोगों के सामने है ट्रांसिशन, ट्रांसिशन का दोस्तों आपको सिनोनिम पूछा गया, आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है। तो ट्रांसिशन का दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं, हिंदी मतलब होता है परिवर्तन या फिर संक्रमण या फिर सं, जो किसी चीज़ से फैलने वाला दोस्तों संक्रमण होता है ना, संक्रमण फैल जाता है, आपने देखा होगा, सुना होगा, जो अभी वायरस फैल रहे हैं, मौसम ऐसा ख़राब चल रहा है, तो जो दोस्तों परिवर्तन आता है या फिर संक्रमण होता है उसको हम कहते हैं ट्रांसिशन। ट्रांसिशन तो इसका दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है और चार ऑप्शन में से इसका राइट आंसर आपको बताना। तो दोस्तों परिवर्तन या फिर जो संक्रमण टाइप फैलता है उसको कहते हैं, उसी को अगर हम बताएं तो चेंज का ही मतलब दोस्तों यही होता है, परिवर्तन करना या फिर संक्रमण टाइप का जो चेंज आता है हमारी बॉडी के अंदर। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखते देखते हैं अक्यूज्ड। अक्यूज्ड का दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है। तो अक्यूज्ड का दोस्तों हिंदी मतलब आप लोगों को पता ही होगा, अभियुक्त होता है दोस्तों इसका हिंदी मतलब। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको चूज़ करना है, उसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर दो इंडिकेटेड। इंडिकेटेड इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं बैकआउंड। बैकआउंड का दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है। तो बैकआउंड का मतलब होता है संकेत से बुलाना। आपने अगर पुरानी फिल्में देखी होंगी दोस्तों, उसमें होता था ना कि जब हम लड़ाइयाँ जीत जाते थे तो धुआं उड़ा करके स्मोक ऑयल वाले धुआं दिखाते थे और वहाँ पे हमारी जो इंडियन आर्मी होती थी उसको देख करके बोलते थे हम जीत चुके हैं। तो लाइक किसी संकेत को दिखा करके अपने पास बुलाना, या फिर बीच समंदर के बीच में अगर आपने कोई शो देखा होगा उसके अंदर जब हम आवाज़ें मार मार के कोई संकेत देते हैं, कपड़ा हिलाते हैं, तो संकेत दिखा करके बुलाना उसको कहते हैं बैकआउंड, उसी को बैकआउंड कहा जाता है। तो अब आपसे सिनोनिम पूछा गया दोस्तों, आपको सिनोनिम बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है। तो राइट आंसर होगा दोस्तों कॉल्ड, ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा, बिकॉज वीडियोस बनाने के लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, आप लोगों को पता ही है। आप लोगों की दोस्तों क्लैरिटी को और सब कुछ ध्यान में रखते हुए काफ़ी अच्छे कंटेंट आप लोगों के लिए लाए गए हैं, जिससे कि आपकी जो दोस्तों डाउट आ रहा था कि सर क्लियर नहीं नज़र आता है, आई होप कि आप सबको क्लियर नज़र आ रहा होगा, काफ़ी मज़ा आ रहा होगा और काफ़ी ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन अब हम आपको कवर कराने वाले हैं, जिससे कि आने वाले दिनों में आप अपने एग्ज़ाम को आसानी से क्लियर कर सकें। अगला देखते हैं जेन्युइन। जेन्युइन का दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछा गया है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है। तो जेन्युइन का मतलब होता है दोस्तों विशुद्ध, या फिर जैसे कि जो असली चीज़ होती है ना दोस्तों, असली जैसे हम कहते हैं ये बिल्कुल असली है, उसको कहा जाता है जेन्युइन। जेन्युइन उसी को कहा जाता है इंग्लिश में, जैसे कि हम कई बार बोलते हैं ये बिल्कुल असली सोना है, तो असली मतलब जेन्युइन।
तो अब आपको दोस्तों इसको सिनोनियम बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है। और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन नंबर फोर ओरिजिनल। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला दोस्तों आप लोगों के सामने है सोम्बरे। सोम्बरे का दोस्तों आपसे सिनोनियम पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। सोम्बरे सोम्बरे का मतलब होता है दोस्तों उदास या फिर निराशाजनक प्रदर्शन। जैसे कि कई बार आपने देखा होगा इंडिया का निराशाजनक प्रदर्शन रहा इंग्लैंड में, इंग्लैंड दौरे पर। तो जिस जिस चीज़ को हम बोलते हैं निराशाजनक या फिर दोस्तों उदासी छाई होती है, तो उसका मतलब भी सोम्बरे का मतलब भी सेम यही होता है। तो आपको सिनोनियम बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है। और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ग्लूमी, ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखते हैं रेग्रेस। रेग्रेस का दोस्तों आपसे सिनोनियम पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है। तो रेग्रेस का मतलब होता है लौट जाना या पीछे हट जाना। जो आपने दो दो लोगों के बीच में लड़ाई होती है, अगर एक पक्ष पीछे हट जाता है या पीछे हट के, के माफ़ी मांग लेता है या फिर समझौते के लिए आगे आता है, जो पीछे हटने वाला पक्ष होता है उसको कहते हैं कि अपनी लड़ाई से पीछे हट जाना है, किसी चीज़ से पीछे हट जाना या किसी जगह से वापस लौट जाना, उसको कहते हैं रेग्रेस। रेग्रेस का दोस्तों आपको हिंदी मतलब बता दिया है। अब आपको दोस्तों सिनोनियम बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है। राइट आंसर होगा दोस्तों back slide, option number third इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखते हैं टॉक्सिक। टॉक्सिक का दोस्तों आपसे सिनोनियम पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर दोस्तों आपको चूज़ करना है। तो टॉक्सिक का दोस्तों आपको सिनोनियम बताना है। तो टॉक्सिक का दोस्तों जो हिंदी मतलब होता है वो मैं बताता हूँ आपको, वो होता है विषैला। मतलब कि जिसमें दोस्तों जैसे कि पॉइजन हो, जैसे कि सांप होता है, सांप विषैला होता है ना दोस्तों, तो टॉक्सिक का मतलब भी वही होता है। तो आपको चार ऑप्शनों में से राइट आंसर आपको चूज़ करना है। और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा option number four poisonous. Poisonous इसका बिल्कुल राइट आंसर है। पॉइजनस का मतलब भी जहरीला होता है, तो विषैला और जहरीला I have की दोनों चीज़ें एक ही होती हैं। अगला देखते हैं यार्ड स्टिक। यार्ड का यार्ड स्टिक का दोस्तों आपको सिनोनियम बताना है। यार्ड स्टिक होती है दोस्तों मापदंड करने के लिए स्टिक होती है या फिर मानक होता है। जैसे कि यार्ड स्टिक अगर मैं आपको बताऊं कि जो नॉर्मली आपको जो पैमाना यूज़ करते हैं दोस्तों उसको भी हम यही कह सकते हैं। तो मानदंड मानदंड करने वाली जो लकड़ी होती है यार्ड स्टिक कहती है। तो अब आपको इसका सिनोनियम बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर दोस्तों आपको चूज़ करना है। और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा option number A summation. Option number A से वन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं लिटिल। लिटिल का दोस्तों आपको सिनोनियम बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। लिटिल का मतलब सबको ही पता होगा, थोड़ा, लघु, अल्प, किंचित, जैसे कि थोड़ा, कम, ज़्यादा, कम जो होता है तो उसको कहते हैं लिटिल। तो लिटिल का दोस्तों आपसे सिनोनियम पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है। और राइट आंसर जो होगा दोस्तों वो होगा ट्राइफल, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने है एवराइज। एवराइज का दोस्तों आपको सिनोनियम पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, चारों में से दोस्तों आपको राइट आंसर चूज़ करना है, कौन सा होगा। एवराइज का अगर दोस्तों मैं हिंदी मतलब बताऊं तो वो होता है कंजूसी करना या फिर पैसे को मतलब कि कम खर्च करने वाला जो बंदा होता है उसको हम कंजूसी करना ही कहते हैं। तो इसका दोस्तों आपको सिनोनियम बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है। तो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ग्रीड, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला ऑप्शन आप लोगों के सामने अगस्त। अगस्त का दोस्तों सिनोनियम आपसे पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। तो अगस्त का जो मतलब होता है दोस्तों वो होता है मतलब प्रतापी या फिर सम्मान, जैसे कि किसी का हम दोस्तों ज़्यादा सम्मान करते हैं, होता है ना कि कई बार कुछ बंदा आया होता है कि आपके, आप लोग कहीं पे आपके स्कूल में या कहीं पे फंक्शंस होते होंगे पुराने टाइम में, तो वहाँ पर जो अतिथि बन कर के आते थे दोस्तों, इनका हम सम्मान करते थे या फिर इनका भव्य स्वागत करते थे, तो दोस्तों उसको ही हम अगस्त बोलते हैं। तो अगस्त दोस्तों उसको ही कहा जाता है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा option number A majestic, option number A इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला आप लोगों के सामने डेसीमेटेड। डेसीमेटेड का आपको सिनोनिम पूछा गया दोस्तों। डेसीमेटेड का हिंदी मतलब होता है मार डालना, किसी को मार देना या दोस्तों या फिर किसी का मर्डर कर देना, उसको कहते हैं डेसीमेटेड। डेसीमेटेड का मतलब वही होता है। अब आपको दोस्तों सिनोनियम बताना, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा डेस्ट्रॉय। डेस्ट्रॉय का मतलब दोस्तों होता है ख़त्म कर देना या फिर जड़ से ख़त्म कर देना, तो डेस्ट्रॉयड का मतलब ये होता है। तो दोनों का आपस में मिल कर के बनता है, डेसीमेटेड और डेस्ट्रॉय आपस में सिनोनियम बनते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों आप लोगों के सामने। तो अगला दोस्तों आप लोगों के सामने हर्डल। हर्डल का दोस्तों आपसे सिनोनियम बताना है। दोस्तों अभी आप लोगों के सामने मैं सिनोनियम कर रहा हूँ, इसको बाद इसके बाद हम एंटोनियम करेंगे, मिस स्पेल्ड वर्ड करेंगे, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन करेंगे, फिर उसके बाद दोस्तों स्पॉटिंग एरर करेंगे, उसके बाद पार्ट्स ऑफ स्पीच करेंगे, उसके बाद दोस्तों सेंटेंस इंप्रूवमेंट के भी कुछ क्वेश्चंस करने वाले हैं। कहने का मतलब दोस्तों मैं आप लोगों की बहुत सारा पैकेज लेकर के आया हूँ, बस अगर ये सब कुछ पॉसिबल होगा तो वो आप लोग ही करा सकते हो। वो होगा दोस्तों आप लोगों के सपोर्ट से, लाइक ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे, जब आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो दोस्तों मुझे मोटिवेशन मिलेगा आप लोगों के लिए ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। बिकॉज दोस्तों आप लोगों को पता है, आप अगर रात रात भर जगते हो अपनी वीडियो आप पढ़ाई करने के लिए दोस्तों, तो मैं भी इस टाइम जगा हुआ हूँ। टाइम आप लोगों के सामने है बारह बज के दोस्तों सोलह मिनट हुए हैं सुबह के, तो मतलब ये अभी अभी टाइम आप लोगों के सामने चल ही रहा है, आप लोग चेक कर सकते हैं, यहाँ पे आप लोगों के सामने टाइम है, तो मैं कुछ इधर से नहीं बता रहा हूँ। तो इस टाइम दोस्तों मैं आप लोगों के लिए वीडियो स्पेशल बना रहा हूँ इंग्लिश का, और बड़ा से बड़ा वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ जिससे कि आपकी।
आने वाले टाइम में दोस्तों हेल्प आउट होनी चाहिए। तो बस अब आपको दोस्तों इसको सक्सेस करना, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है। और इसके बाद दोस्तों सिनोनियम, सिनोनियम के बाद, सिनोनियम के बाद में एंटोनियम आने वाले हैं। एंटोनियम के बाद में दोस्तों one word substitution, misspelled word. कहने का मतलब अगर आपके पेपर को दोस्तों 20 दिन है तो 20 दिन में मैंने आपको इंग्लिश के इतने क्वेश्चन करा देने हैं कि आपको कहीं से भी पेपर में से कहीं से भी आपके सामने अगर क्वेश्चन आ गया आप 110% उसका आंसर दे सकते हैं। तो अगला देखते हैं दोस्तों हर्डल। हर्डल का दोस्तों आपको सिनोनियम बताना है। हर्डल का मतलब होता है बाधा या फिर रुकावट हो जाना, किसी चीज़ में रुक जाना, किसी चीज़ को कहते हैं। तो हर्डल का दोस्तों आपको सिनोनियम पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑब्स्टिकल। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर ए। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। रेयर। रेयर का दोस्तों आपसे सिनोनियम पूछा गया। रेयर का मतलब होता है दोस्तों दुर्लभ या फिर दुष्प्राप्य। तो चार ऑप्शनों में से आपको विरल का, विरल भी दोस्तों इसका हिंदी मतलब हो सकता है। तो रेयर का दोस्तों आपसे सिनोनियम पूछा गया है, रेयर का आपको सिनोनियम बताना है और इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थर्ड स्कैस। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखते हैं दोस्तों, अगला आप लोगों के सामने अपोजिट। अपोजिट का दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछा गया है। अपोजिट का मतलब आपको पता ही होगा, ठीक या फिर समुचित, जैसे जैसे होता है ना कि इसमें से क्या सही है, जैसे हम सही बोलते हैं उसी को हम उचित बोलते थे, तो इसमें से क्या उचित है या फिर क्या समुचित है उसको हम कहते हैं। तो अपोजिट का अपोजिट का मतलब वही होता है उचित, ठीक या समुचित। तो चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा option number third. Option number third इसका बिल्कुल राइट आंसर है, अप्रोप्रिएट। तो अप्रोप्रिएट भी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्कॉन। स्कॉन का दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको बताना है। तो स्कॉन का मतलब होता है दोस्तों तिरस्कार या करना या फिर घृणा करना, किसी चीज़ से नफरत करना दोस्तों, तो उसी को स्कॉन कहते हैं। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा कंडेम्ड। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने इम्पीसियस। इम्पीसियस का दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछा गया है। इम्पीसियस का आपको अगर मैं हिंदी मतलब समझाने की कोशिश करूँ तो वो होगा वो होगा दोस्तों नास्तिक। सिंपल सी भाषा में बताऊँ, जो किसी को ना मानने वाला है इसको हम कहते हैं नास्तिक। इम्पीसियस का दोस्तों आपको सिनोनिम पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है और राइट आंसर आपको चूज़ करना है। तो राइट आंसर को दोस्तों होगा इररिलेवेंट। ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखते हैं दोस्तों फ्रीलांस। फ्रीलांस आप लोगों को पूछा गया दोस्तों, फ्रीलांस का मतलब होता है स्वतंत्र या फिर स्वच्छंद। तो जो अपने मतलब स्वतंत्र होता है अपने ऊपर, जैसे हम बोलते हैं मैं सेल्फ डिपेंडेंट हूँ या फिर सेल्फ डिपेंड डिपेंडेंट जो पर्सन होते हैं उसके लिए हम बोलते हैं फ्रीलांस। तो फ्रीलांस का दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछेगा, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है। चारों में से जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा option number third, self employed. Option number third इसका बिल्कुल राइट आंसर है, बिकॉज सेल्फ एम्प्लॉयड भी अपने ऊपर डिपेंड होते हैं, जितना वो कमाते हैं उतना ही उनको मिलता है।
तो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला आप लोगों के सामने स्लाइडर। स्लाइडर का आपको सिनोनिम पूछा गया है दोस्तों। स्लाइडर का मतलब होता है फिसल जाना या फिसलते हुए आगे बढ़ना। जैसे कई बार होता है ना कि ये खिलाड़ी आप लोगों ने देखा हो कैच लेते हैं, कैच लेने के बाद जो ड्राइव लगा करके आगे बढ़ते हैं, या फिर रन लेते समय जो ड्राइव लगाते हैं, घसीटते हुए अपने आप को बाउंड्री की तरफ लेकर के जाते हैं जो लोग, जो फील्डर्स होते हैं या फिर जो बैट्समैन होते हैं रन लेते समय, तो उसको वो दोस्तों फिसलते हुए आगे जाना इसको हम कहते हैं, उसको कहते हैं स्लाइडर। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज करना है। तो आपको बताना दोस्तों राइट आंसर क्या होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन नंबर ए स्लाइड। दोस्तों कल के वीडियो में दोस्तों हमने आप लोगों के साथ 51 किए थे और आज हम दोस्तों 100 से भी ऊपर निकल गए। तो कहने का मतलब है कि आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस प्रोवाइड कराने की कोशिश की जा रही है, बिकॉज कोशिश नहीं, आपको क्वेश्चंस दिए जा रहे हैं। तो बस आप लोगों का हक बनता है आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और इतनी अच्छी क्वालिटी में दोस्तों आपको मिल रहे हैं कि आपको कोई भी कंप्लेंट नहीं आएगा कि सर इसमें दिख नहीं रहा है। अगला देखते हैं दोस्तों, अगला आप लोगों के सामने अकाउंट रेमेंट्स। आप लोग अकाउंट रेमेंट्स का दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। तो अकाउंट रेमेंट्स का मतलब होता है दोस्तों मतलब कि सजा सजाना या फिर दोस्तों लवा जमा लाइक होता है। जैसे कि मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, साज सम्मान करना दोस्तों इसको कहते हैं अकाउंट। तो दोस्तों आपको सिनोनिम बताना है इसका। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है। उसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा option number four equipment. Option number four इसका बिल्कुल राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला आप लोगों के सामने वेराइसिटी। वेराइसिटी का दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। तो चार ऑप्शनों में से जो इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो वेराइसिटी का मतलब होता है सत्यनिष्ठा दोस्तों, जो सत्य, जो बिल्कुल ईमानदार होते हैं दोस्तों, ईमानदारी की निष्ठा रखने वाले जो पर्सन होते हैं, तो वेराइसिटी उसको कहा जाता है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर दोस्तों आपको चूज़ करना है। और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा option number two truth. Option number two इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखते हैं दोस्तों इंस्टेंटली, इंसेंटली का दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज़ करना है। तो राइट आंसर दोस्तों आपको बताना है। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा दोस्तों option number one, option number continuously दोस्तों इसका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला आप लोगों के सामने हेराल्ड। हेराल्ड का दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। तो हेराल्ड का दोस्तों हिंदी मतलब होता है संकेत देना या फिर घोषणा करना। किसी चीज़ का दोस्तों संकेत दे देना, जैसे कि मैं अगर आने वाले दिनों में किसी चीज़ का नई क्लास लाने की जो घोषणा करूँगा या फिर कोई संकेत दूंगा कि मैं नई क्लास लेकर के आने वाला हूँ, तो जो पहले से इसके बारे में बता देते हैं उसको कहते हैं हेराल्ड। हेराल्ड का दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको बताना है। और इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो होगा क्लैप्ड। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है डेट्रीमेंटल। डेट्रीमेंटल का सिनोनिम आपको बताना है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज करना है। तो डेट्रीमेंटल का दोस्तों अगर मैं आपको डेट्रीमेंटल का अगर मैं आपको हिंदी वर्ड बताऊं तो वो होता है दोस्तों हानिकारक। हानिकारक को दोस्तों डेट्रीमेंटल कहा जाता है। डेट्रीमेंटल का दोस्तों जो हिंदी मतलब हम बताएं तो हानिकारक, तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों हार्मफुल। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला आप लोगों के सामने कोलोसल। कोलोसल का दोस्तों आपसे सिनोनिम पूछा गया, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज करना है। तो कोलोसल का मतलब होता है दोस्तों विशाल या फिर मतलब जो काफ़ी बड़ा हो, काफ़ी ह्यूज जो होता है उसको हम कहते हैं कोलोसल। तो कोलोसल का दोस्तों सिनोनिम आपसे पूछा गया तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन गिग्नेटिक। गिग्नेटिक का मतलब भी दोस्तों वही होता है बड़ा या विशाल। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला दोस्तों आप लोगों के सामने स्टबर्न। स्टबर्न दोस्तों अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने डिस्कस किया ही था, तो अब आप लोगों के सामने आ गया। तो स्टबर्न का मतलब आपको पता ही होगा, स्टबर्न का मतलब होता है जिद्दी या फिर हटी टाइप का, अटल जो अपनी बात पर टिका रहे। तो स्टबर्न का मतलब वही होता है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको चूज करना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा option number third adamant. Adamant इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो गाइज ये थे आज के इंपॉर्टेंट 56 क्वेश्चन। कल के वीडियो में दोस्तों मैंने टोटल 51 किए थे, आज के में दोस्तों 56 किए हैं। बस कहने का मतलब है कि अगर आप लोग चाहें तो इसको इन क्वेश्चन का लेवल और ज़्यादा क्वेश्चंस के नंबर भी आप बढ़वा सकते हैं। बस आप लोगों के दोस्तों सब कुछ आप लोगों के हाथ में। आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ ना करें ना करें आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, बिकॉज जितने ज़्यादा आप लोगों के दोस्तों कमेंट आएंगे, जितने ज़्यादा आप लोगों के लाइक आएंगे, उतना ही दोस्तों मुझे मोटिवेशन मिलेगा आपके लोगों के लिए अच्छी से अच्छी वीडियोस बनाने के लिए। दोस्तों आज तो कल की और आज के मिला के टोटल हमने 107 क्वेश्चन आप लोगों के डिस्कस किए सिनोनिम के। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को कमेंट करना है कि आप कि आप आगे पढ़ना क्या चाहते हैं, एंटोनियम, सिनोनियम या कि या फिर आप वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, जो भी आप बोलेंगे, ईडियम फ्रेजेस, जो भी आप चाहते हैं दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए। 110% उसी का अगले दिन आपको वीडियो मिल जाएगा। So guys thank you, thank you watching this video. अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को दबाएं जिससे कि नोटिफिकेशन मिलते हैं। सो गाइज पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Till then guys take care, tata, bye bye, thank you, thank you watching this video.